तो हेलो गाइस, मैं हर्ष और आ गया हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज इस वीडियो में कंपैरिजन करने जा रहे हैं Honda C B two hundred X और Hero XPulse two hundred four V के बीच में। दोनों ही गाड़ियाँ एडवेंचर टूरर सेगमेंट में आती है और इस वीडियो में आज हम इतनी डिटेल डिस्कस करेंगे कि आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा रहने वाला है, इसकी मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। तो बस बने रहो इस वीडियो में, हर चीज़ अपन डिस्कस करते हैं। अभी आपने दोनों गाड़ियों का एक वॉक अराउंड देख लिया, अपन आ जाते हैं डायरेक्टली hero की गाड़ी पे। तो hero की जो अपनी XPULse है, सामने फ्रंट वाइजर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, पूरा ट्रांसपेरेंट आपको वाइजर मिल जाता है, जिसकी वजह से विजिबिलिटी वगैरह काफ़ी ज़्यादा आपकी सही हो जाएगी और विंड ब्लास्ट भी आपको ज़्यादा सहना नहीं पड़ेगा। नकल गार्ड्स वगैरह कुछ ऐसे मिल जाते हैं, पूरा फुल एलईडी सेटअप मिल जाता है। हेडलाइट में टर्न इंडिकेटर्स में हेलोजन मिल जाते हैं, डीआरएल वगैरह भी आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाएगी। छोटी छोटी डीआरएल है, रात में बहुत अच्छी दिखती है। यहाँ पे आपको कुछ फ्रंट फेंडर कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, स्टिकरिंग है, hero का लोगो वगैरह बनाया हुआ। लेकिन जब ये गाड़ी आई है ना, जो अपनी 200T है, उसमें तो ज़्यादा ग्राफिक्स नहीं है, लेकिन इस गाड़ी में जो ग्राफिक है, जो डिज़ाइन है, बहुत ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिलेगा। फ्रंट की बात करूँ, आपको इसमें 21 इंच के स्पोक व्हील मिल जाते हैं, 90 बाई 91 के इसमें टायर मिल जाते हैं, सिंगल चैनल एबीएस के साथ ही गाड़ी आती है। कंट्रोलिंग हो गई, टर्न रेडियस हो गया, कटिंग हो गई, इस गाड़ी की सीरियसली बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर टायर वगैरह में भी आपको मैं दिखा देता हूँ। बाकी अगर मैं बात करता हूँ फ्रंट फोर की जो सस्पेंशन है, उसमें आपको कवरिंग वगैरह हर चीज़ देखने को मिल जाती है। टैंक की अगर मैं बात करता हूँ तो टैंक आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। डुअल कलर में है, रेड ब्लैक कलर इसलिए चूज़ किया था मैंने क्योंकि रेड ब्लैक कलर में गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी देखने में लगती है। मेरा तो पर्सनल फेवरेट यही रेड ब्लैक कलर ही है। बाकी आप देखोगे तो XPULse 200 कुछ ऐसा लिखा हुआ है, फोर वाल्व यहाँ पे कुछ ऐसा लिखा हुआ है, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है और काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लगता है। ये टैंक ना सीरियसली आप देखोगे ना, साइड से हो गया चाहे ऊपर से हो गया, थोड़ा सा छोटा छोटा लगता है ऊपर से भी चाहे साइड से, लेकिन बहुत ज़्यादा एग्रेसिव लुकिंग के साथ ही गाड़ी आती है। अपन आ जाते हैं Honda की गाड़ी पे। Honda में फ्रंट अपन को कुछ ऐसा वाइजर मिल जाएगा, पूरा ब्लैक में है, कोई विजिबिलिटी नहीं है इस गाड़ी में, देखने में बहुत अच्छा लगता है। नकल गार्ड्स में इसमें आपको पूरा फुल एलईडी सेटअप मिल जाता है। हेडलाइट का भी पूरा फुल एलईडी सेटअप है। डीआरएल अभी देखो आप चालू है, साइड में जैसे एक टूथ रहता है ना, वैसा कुछ आपको डीआरएल देखने को मिल जाएगा। बाकी गाड़ी की है पूरी फुल फेयरिंग वाली गाड़ी, आप समझ लो ऐसी कुछ है। और ये एक एडवेंचर टूरर मैं बोलूँ चाहे बोलूँ कि जो मॉडर्न जो रहती है ना गाड़ियाँ, जो आप सिटी में भी राइड करो चाहे ऑफ रोड करो, उस टाइप की गाड़ी है ये, देखने में भी बहुत अच्छी है। अप साइड डाउन फोर के इसमें मिल जाते हैं, सिंगल चैनल एबीएस के साथ गाड़ी आती है। एक सौ दस बाई सत्तर बाई सत्रह के इसमें टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। सत्रह इंच के इसमें अलॉय हैं जो कि बहुत सही देखने में लगते हैं। एक सौ दस के टायर है तो ग्रिपिंग वगैरह भी बहुत अच्छी हो जाती है। साइड प्रोफाइल से गाड़ी दिखाऊँ, साइड प्रोफाइल से कुछ ऐसी देखने को मिल जाएगी आपको। हॉर्नेट टू पॉइंट ओ पे पूरी बेस्ड है गाड़ी। और यहाँ टैंक वगैरह दिखा रहा हूँ, टैंक आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। टैंक इसका बहुत अच्छा डिज़ाइन किया गया है, ये तो मैं पॉइंट करना चाहूँगा। इसमें पूरा आपको फुल जो फाइबर में जो आउटर बॉडी इसमें मिल जाती है टैंक की, वहीं आपको XPULse पूरा टैंक जो रहता है मेटल मिल जाता है। XPULse पे अपन मीटर पे आ जाते हैं तो मीटर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इसमें आपको टाइम हो गया, ट्रिप हो गया, एवरेज हो गया, और ओडोमीटर हो गया, गियर पोजीशन इंडिकेटर हो गया, साइड स्टैंड इंजन कट वगैरह मिल जाता है, हर चीज़ देखने को मिल जाती है। और किलोमीटर हो गया, ऑब्वियसली हर चीज़ आपको देखने को मिल ही जाती है। यहाँ दो बटन है, उससे आप हर चीज़ टॉगल कर सकते हो। और ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ ये गाड़ी आती है और इसमें जैसे गाड़ी गिर जाती है तो अपने आप बंद हो जाती है, हर चीज़ जो पूरा आपको एडवांस फीचर्स मिलते हैं ना, हर चीज़ इस गाड़ी में मिल जाते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। की प्लेसमेंट इसका थोड़ा सा साइड में है, बाकी आपको एक सिंगल हैंडल बार आपको देखने को मिल जाता है जो कि थोड़ा अपरेज्ड है। तो अगर आप गाड़ी खड़ी होकर के चलाते हो ना तो वो बहुत आपको पोजीशन बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा आपके पोजीशन को मेंटेन करने में। यहाँ पे आप स्विचेस की बात करूँ, पास लाइट हो गया, अपर डिपर हो गया, टर्न इंडिकेटर हो गया और यहाँ पे आपको हॉर्न बटन मिल जाता है। इसके पहले वाला मॉडल उसमें थोड़ा सा चेंजेस आ गए थे, जिसकी वजह से गाड़ी का थोड़ा सा लुक वगैरह भी ख़राब लग रहा था, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड थे, लेकिन अब ईजी और फन टू ड्राइव हो चुका है ये सब चीज़ें। और यहाँ पे आपको इग्निशन हो गया, इंजन के लिए एक ही मिल जाता है। अपन आ जाते हैं C B two hundred X के मीटर पे। तो C B two hundred X का मीटर कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है, यहाँ पे दो बटन होती है तो उससे आप टॉगल कर सकते हो चीज़ों के बारे में। टाइम हो गया, किलोमीटर हो गया, गियर पोजीशन इंडिकेटर हो गया, ट्रिप मीटर हो गया और फ्यूल गेज वगैरह हो गया, रेव मीटर हो गया, हर चीज़ आपको मिल जाता है। इसमें साइड स्टैंड इंजन कट नहीं मिलता है, जो कि एक चीज़ मैं पॉइंट कर सकता हूँ। और इसमें Honda को थोड़ी सी जो ये देखो आप वायरिंग दिख रही है ना इतनी सारी, ये थोड़ा सुधारने की जरूरत है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है इस गाड़ी में भी। यहाँ पे अगर स्विचेस की बात करता हूँ तो इनकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। पास लाइट हो गया, अपर टिपर हो गया, टर्न इंडिकेटर हो गया, हॉर्न लाइट वगैरह हर चीज़, हॉर्न वगैरह हो गया, हर चीज़ देखने को मिल जाता है। ओ आर वी एम में इसकी विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ना कम है ना ज़्यादा है, काफ़ी अच्छी है, क्योंकि ये वाली ओ आर वी मेरी गाड़ी में भी लगे हैं। राइट साइड की बात करता हूँ तो आपको इंजन किल स्विच हो गया और यहाँ पे हैजार्ड लाइट स्विच ऐड है, जो कि मैं एक चीज़ पॉइंट करता हूँ। XPULSE में आपको 19.1 bhp की पावर मिल जाती है, 17.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। इसका पिकअप हो गया, इनिशियल पावर हो गया, मिड रेंज हो गया, बहुत अच्छा है। टॉप एंड पे थोड़ा सा लैग कर जाती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। ऑयल कूल्ड इसका इंजन है और कंपनी क्लेम करती है कि पहले से ज़्यादा इसका जो ऑयल कूल्ड इंजन का जो रेडिएटर है वो बढ़ा दिया गया है। एग्जॉस्ट पाइप आप देखो कितनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का, इसमें आपको बैश गार्ड मिल जाता है, तो प्रॉपर आप ऑफ रोड करते हो ना, पत्थर वत्थर लगते हैं तो इंजन को कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ब्रेक्स इस गाड़ी के बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और आप देखोगे ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी की है ना, सीरियसली बहुत ज़्यादा अच्छी है। पीछे आपको इसमें मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा और सस्पेंशन हो गया उसका ड्राइव भी काफ-, काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। चेसी हो गया, इसकी बिल्ड क्वालिटी हो गई, इसके मेटल वगैरह की बात करूँ ना बहुत अच्छे हैं। और सबसे अच्छी बात यार इस गाड़ी में ना, इसमें आपको किक अभी भी मिलती है। 200 सीसी की गाड़ी है यार, किक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। ऑफ रोड वगैरह करते हो ना गाड़ी के कभी-कभी वो स्विचेस वगैरह कभी ख़राब हो जाते हैं, कुछ काम नहीं करती, क्योंकि ऑलमोस्ट आप देखते हो कि बारिश में ही गाड़ी ऑफ रोड करते हैं। यहाँ पे आपको फाइबर का मिल जाता है साइलेंसर के ऊपर, जिससे कि अगर कोई पीछे बैठेगा तो उसमें ज़्यादा गर्म वगैरह नहीं लगेगा उसके पैर में। पीछे की टायर की बात करूँ 120 80 18 का इसमें पीछे टायर मिल जाता है। ऑब्वियसली ट्यूबलेस नहीं होगा, ट्यूब वाला टायर है।
सिंगल चैनल एबीएस के साथ गाड़ी आती है। बाकी इसके टायर ग्रिपिंग वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब आ जाते हैं C B two hundred X पे, तो सेवनटीन बी एच पी की इसमें पावर मिल जाती है, sixteen point one newton metre का इसमें टॉर्क मिल जाता है। और इसमें जो बैश गार्ड मिलता है वो आपको मेटल का नहीं मिलता है, ग्राउंड क्लियरेंस भी इसकी ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो नॉर्मल पॉट होल्स वगैरह उसको बड़े आराम से संभाल लेगी। प्रॉपर ऑफ रोड तो नहीं कर पाएगी, कर लेगी, लेकिन उसमें आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। बाकी इसके इंजन की साउंड की बात करता हूँ ना, बहुत अच्छा इंजन साउंड है इसका। और सबसे मेजर बात है ये एयर कूल्ड इंजन है, ऑयल कूल्ड नहीं है। हॉर्नेट टू पॉइंट ओ पे पूरी गाड़ी बेस्ड है, बस थोड़ी सी इसकी सिटिंग पोस्चर को चेंज कर दिया गया और भी चीज़ें हैं। बाकी पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाता है, सिंगल चैनल भी इसके साथ गाड़ी आती है। अभी देखो राइट प्रोफाइल से गाड़ी दिखा रहे तो कुछ ऐसी लगती है। पीछे वाले टायर की बात करूँ, एक सौ चालीस बाई सत्तर बाई सत्रह के टायर हैं। ग्रिपिंग इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा अच्छी है, ब्रेकिंग इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा अच्छी है। नो डाउट XPULSE से आपको ज़्यादा बेटर ब्रेकिंग मिल जाती है। XPULSE की रियर साइड की बात करूँ तो आप पीछे से गाड़ी देखोगे काफ़ी ज़्यादा लंबी दिखेगी और सीट वगैरह इसकी नैरो है। यहाँ पे ग्रैबरल में आपको सामान वामान रखने के लिए भी हर चीज़ मिल जाता है। पूरा फुल एलईडी जो टेल लाइट सेटअप मिल जाता है, टर्न इंडिकेटर्स में हेलोजन में मिल जाते हैं और पीछे मडगार्ड आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। वहीं C B two hundred X की बात करूँ तो आपको यहाँ पे स्प्लिट सीट टाइप की चीज़ें मिल जाती हैं। ग्रैबरल इसमें आपको अलग अलग देखने को मिलेगा, पूरा फुल एलईडी सेटअप मिल जाता है, चाहे वो टेल लाइट हो चाहे वो इसमें टर्न इंडिकेटर हो, मडगार्ड कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। अभी अपन आ जाते हैं HERO XPULSE के लेफ्ट साइड पे, तो यहाँ पे आपको की होल प्लेसमेंट मिल जाता है, इससे कि आप सीट वगैरह खोल सकते हो। इसमें काफ़ी अच्छा ड्राइव दे दिया है, काफ़ी अच्छा स्पेस दे दिया गया है। मडगार्ड और टायर के बीच में सारी गार्ड वगैरह इसमें काफ़ी अच्छा बड़ा खासा लगा के रखा हुआ है। और इसे बात करता हूँ, इसमें साइड स्टैंड इंजन कट मिल जाता है, जो कि आपको C B two hundred X पे नहीं मिलता है, जो कि मैंडेटरी चीज़ें हैं यार गाड़ियाँ चलाओ तो। कुशनिंग की बात करूँगा इसकी सीट की, तो आप देखो मैं दबा करके दिखा देता हूँ सीट। कुशनिंग इस गाड़ी की जो सीट की है ना बहुत ज़्यादा अच्छी है। कुशनिंग नो डाउट बहुत अच्छी है। नैरो सीट है, नैरो इसलिए क्योंकि आप गाड़ी जो है ना आप खड़े होकर के चलाओगे, क्योंकि ऑफ रोड करते तो ऑब्वियसली खड़ा होकर के चलाना पड़ता है कभी कहीं पर, तो उसमें थोड़ा आपको ज़्यादा ही हेल्पफुल साबित हो सकती है। लेग गार्ड आपको ज़्यादा बड़े नहीं दिखेंगे, छोटे छोटे से लेग गार्ड देखने को मिल जाएंगे। इसमें भी टो शिफ्टर आपको देखने को मिल जाता है। साइड स्टैंड तो ऑब्वियसली लगा ही हुआ है। बाकी लेफ्ट साइड से आप गाड़ी देखोगे तो कुछ ऐसी दिखती है, काफ़ी लंबी दिख जाती है और काफ़ी ज़्यादा ऊंची देखने में भी लगती है। यहाँ पे उसका कुछ रेडिएटर लगा हुआ है। C B two hundred X के अपन साइड में आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको की होल प्लेसमेंट मिल जाता है, इससे कि आप अपनी सीट वगैरह खोल सकते हो। सारी गाड़ी इसमें ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाता है आपको देखने में। और यहाँ पे इसमें साइड एक्सटेंशन कट नहीं मिलता है, इसमें भी आपको टो शिफ्टर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देखो आप C B two hundred X लिखा हुआ है। स्प्लिट सीट है तो इसमें जो पिलियन का थोड़ा सा कंफर्ट का इशू बोल सकता हूँ। बाकी जो राइडर रहेगा ना उसको नो डाउट कोई कंफर्ट नहीं होने वाला। सीट इसकी ब्रॉड है Hero XPulse से तो ऑब्वियसली ब्रॉड ही है, पिलियन को भी कंफर्ट ठीक ठाक मिल जाएगा, बाकी राइडर को कोई दिक्कत नहीं होने वाली, चाहे वो लॉन्ग टूर कर ले चाहे जैसा भी कर ले। तो ओवरऑल मैं कंक्लूजन की बात करता हूँ तो अगर आपको सिटी राइड करनी है, नॉर्मली आपको कभी कभी लंबी राइड हो जाती है या फिर वीकेंड में आप ऑफ रोड वगैरह थोड़ा बहुत कर लेते हो, तो C B two hundred X आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। और अगर आपको क्या बोलते हैं, अगर आप मतलब जैसे कई बार रहता है गांव में रह रहे हो, कच्चे रास्ते रहते हैं जहाँ पे थोड़ा उबड़ खाबड़ है, पॉटहोल्स बड़े बड़े हैं, तो वहाँ के लिए आपको ना XPulse बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो कंफर्ट आपको XPulse में ज़्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि इस पर सस्पेंशन का ड्राइव ज़्यादा बेटर है। पिकअप और एंड पावर की बात करता हूँ तो पिकअप दोनों ही गाड़ियों का अच्छा है, लेकिन जो एंड पावर है ना वो C B two hundred X का नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छा है। फीचर्स की बात करता हूँ तो आपको C B two hundred X में एक आध फीचर मिसिंग मिलेंगे जो कि XPulse में आपको मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें साइड स्टैंड इंजन कट हो गया और अपने को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, ये सब चीज़ें हो गई। Headlight throw C B two hundred X का बेटर है। माइलेज दोनों गाड़ियां सेम देंगी, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं पड़ने वाला, चालीस पैंतालीस के आसपास का आपको दे देती है। दोनों ही गाड़ियों में आपको तीन तीन कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। ब्रेकिंग दोनों ही गाड़ियों की अच्छी होने वाली, बी टू हंड्रेड एक्स ज़्यादा स्टेबल है। कॉस्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको तीस, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे C B two hundred X लेने के लिए। आपको अगर सिटी राइड करनी है, वीकेंड पे ऑफ रोड करना है या फिर लॉन्ग टूर पे जाना है तो C B two hundred X लेना, वरना अगर आपको एक प्रॉपर ऑफ रोड करनी है तो आप सीधे सीधे hero XPulse two hundred four V ले लो। बाकी अगर आप गाड़ी अगर आप चला करके देखोगे, बैठ करके देखोगे तो आपको ज़्यादा बेटर आइडिया लग जाए कि आपके लिए बेस्ट गाड़ी कौन सी है। और एक पॉइंट और मैं ऐड कर देता हूँ, जो थोड़े से शॉर्ट राइडर है उनके लिए C B two hundred X ज़्यादा बेटर रहेगी क्योंकि इसकी ट्वेंटी फाइव एम एम की जो सीट हाइट है वो थोड़ी सी कम है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.